Namaskar, मेरा नाम है अमित और gadgets 4 you के एक नए वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम करने वाले हैं बैटरी चार्जिंग कंपैरिजन कुछ लेटेस्ट स्मार्टफोन्स के बीच में, जिनमें आप देख सकते हैं Redmi Note 7 Pro, Realme 3 और Samsung की तरफ से है Galaxy A50 और M30। आपको बता दें Realme 3 को छोड़कर बाकी तीनों ही फ़ोन फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करते हैं। तो देखेंगे आज की इस वीडियो में कि कौन सा फ़ोन कितना टाइम लगाता है 0 to 100% charge होने में। तो चलिए उससे पहले देख लेते हैं हमारे आज के इस वीडियो के स्पॉन्सर।
आप घर छोड़े बिना पैसा कमाना चाहते हैं? 4rabet आपकी हेल्प करेगा इसके लिए। लाइव कैसीनो, प्रॉफिटेबल केसेस और कई सारे और गेम्स, सब कुछ 4rabet की वेबसाइट पर है। मिनिमल डिपॉजिट केवल 300 रुपए। डिपॉजिट पेटीएम या IMPS के द्वारा। विड्रॉल रिक्वेस्ट के 30 मिनट के अंदर। 4rabet, plunge into the gambling world and start earning.
दोस्तों आपको बता दें Redmi Note 7 Pro और Samsung Galaxy A50 में हमको देखने को मिलता है 4000 mAh का बैटरी। इसके बाद जाते हैं Galaxy M30 की तरफ, तो वहाँ पे सबसे बड़ा 5000 mAh का बैटरी देखने को मिलता है। और अगर हम बात कर रहे हैं Realme 3 की, तो यहाँ पर देखने को मिलता है 4230 mAh का बैटरी। और अगर हम बात कर रहे हैं चार्जर्स की, तो Samsung के दोनों ही फ़ोन्स में आपको इनबॉक्स ही फास्ट चार्जर देखने को मिल जाएगा, जो कि 15 वोल्ट के साथ में आते हैं। Realme 3 में आपको नॉर्मल चार्जिंग देखने को मिलती है, तो 5 वोल्ट और 2 amp के आउटपुट रेटिंग के साथ में आपको चार्जर देखने को मिलेगा। और अगर हम बात कर रहे हैं Redmi Note 7 Pro की, तो इनबॉक्स जो आपको चार्जर देखने को मिलता है वो तो नॉर्मल चार्जर है, 5 वोल्ट और 2 amp की आउटपुट रेटिंग के साथ में आपको देखने को मिलता है। लेकिन इस वीडियो के लिए हम यूज़ कर रहे हैं क्विक चार्ज 3.0, जो कि Xiaomi की तरफ से ही आपको देखने को मिलता है। तो फास्ट चार्जर ही हम यूज़ करने वाले हैं आज के इस वीडियो के लिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी सारे ही फ़ोन स्विच ऑफ हैं, मतलब 0% हैं। चलिए टाइमर को ऑन करते हैं और देखते हैं कि कौन सा फ़ोन लगाता है कितना टाइम कंप्लीट चार्ज होने में। दोस्तों 10 मिनट कंप्लीट हो चुके हैं, तो इन सभी फ़ोन्स को ऑन कर देते हैं। यहाँ पे हम सारे ही फीचर्स को ऑफ करने वाले हैं, वाईफाई, GPS, Bluetooth और सब फ़ोन्स की जो ब्राइटनेस है उसको भी मीडियम लेवल पे रखने वाले हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं 12 मिनट के बाद Redmi Note 7 Pro charge हुआ है 15%, A50 है 12% और अगर हम बात कर रहे हैं M30 की तो 8% है और Realme 3 9% है। यहाँ पर देखेंगे हम आधे घंटे के बाद कि यहाँ पर हमें क्या सिचुएशन देखने को मिलती है इन सभी फ़ोन्स की बैटरी के लिए। दोस्तों हाफ एन आवर हो चुका है, यहाँ पर हमें Redmi Note 7 Pro देखने को मिलता है 33%, 30% है A50, M30 है 23% और अगर हम बात करते हैं Realme 3 की तो वो है 24%। यहाँ पे Realme 3 और जो Samsung का Galaxy M30 है वो ऑलमोस्ट बराबर चल रहे हैं। यहाँ पर बैटरी का डिफरेंस है, लेकिन फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट आपको देखने को मिलता है Samsung Galaxy M30 में। और दोस्तों 1 आवर हो चुका है कंप्लीट चार्ज करते हुए, तो यहाँ पर हम देख लेते हैं क्या सिचुएशन है। Redmi Note 7 Pro charge हो चुका है 65%। अगर हम बात कर रहे हैं A50 की तो यह है 59% पे और Realme 3 और M30 दोनों ही 47% पे।
और दोस्तों 1 our and 30 minutes के बाद हमको देखने मिलता है 92% पे है Redmi Note 7 Pro, 88% पे है Galaxy A50 और दोनों ही फ़ोन्स Realme 3 और M30 71% पे हैं। और दोस्तों 2 घंटे कंप्लीट हो चुके हैं, जहां पर हमको देखने को मिल रहा है कि Galaxy A50 हो चुका है कंप्लीट चार्ज, जहां पर आपको 4000 mAh की बैटरी देखने को मिलती है। जी हां, डॉट 2 घंटे में चार्ज हुआ है। Redmi Note 7 Pro पहुंचा है 99% पे। और दोस्तों Redmi Note 7 Pro को कंप्लीट चार्ज होने में टाइम लगा है 2 घंटे और 3 मिनट का। Galaxy M30 भी कंप्लीट चार्ज हो चुका है, जहां पे टाइम लगा 2 घंटे और 18 मिनट का। अब देखना होगा कि Realme 3 जहां पे 4230 mAh का बैटरी देखने को मिलता है, ये कितनी देर में चार्ज होगा। और दोस्तों Realme 3 को 90 से 100% आने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लग गया। जी हाँ, जो कंप्लीट टाइम लगा है वो है 2 आवर्स एंड 46 मिनट, जो कि मुझे लगता है थोड़ा सा ज़्यादा है। यहाँ पे फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट होना चाहिए था। अगर हम बात करते हैं Galaxy M30 की, तो काफ़ी अच्छा खासा टाइम हमको देखने मिला है। जी हाँ, 5000 mAh का बैटरी है, जहाँ पे टाइम लगा है लगभग 2.25 घंटे। और अगर हम बात करते हैं Redmi Note 7 Pro की, तो यहाँ पर 2 घंटे और 3 मिनट का टाइम लगा है क्विक चार्ज 3.0 के सपोर्ट से। यहाँ पे ये Xiaomi का जो फ़ोन है Redmi Note 7 Pro, ये क्विक चार्ज 4.0 को भी सपोर्ट करता है, लेकिन इसके लिए चार्जर अभी अवेलेबल नहीं है। जब चार्जर इसका अवेलेबल होगा तो हम एक बार फिर से टेस्ट करके देखेंगे कि वहां पर हमें कितना टाइम देखने को मिलता है। तो बस दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगर आप चाहते हैं ऐसे ही और वीडियोस देखना, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपके पास है और कोई सवाल या सुझाव तो नीचे आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं आपसे अगले ऐसे ही किसी वीडियो में। तब तक के लिए आपके दिन शुभ रहे।